ओके, तो हेलो एंड welcome friends. तो आज के इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कौन सा इंजेक्शन कब लगाया जाता है। अगर आप एक मेडिकल स्टूडेंट या फिर से मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हद तक इम्पोर्टेंट हो सकती है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। बाकी वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से हमें काफ़ी सारा मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला इंजेक्शन हमारा फिनारामाइन मेल्ट इंजेक्शन है और ये एविल नाम से आता है। बाकी इसके यूज़ के बारे में बात करें तो एलर्जी रिएक्शन जैसे कि नोज़ रनिंग, नाक से पानी आना, ईचिंग, खुजली होना, आई रनिंग, आंखों से पानी आना, बी बाइट, मधुमक्खी का काट जाना। क्या होता है कि यहाँ पे किसी भी व्यक्ति को जब मधुमक्खी काट लेता है तो उस काटे हुए स्थान पर सूजन आ जाती है, थोड़े चकत्ते टाइप के पड़ जाते हैं, तो उस कंडीशन में जो है वो फिनारामाइन मेल्ट इंजेक्शन उस पेशेंट को लगाया जाता है। बाकी और भी इसके कुछ यूज़ हैं जैसे कि food allergy, hay fever, skin rashes. अभी मैंने अभी आपको बताया स्किन पर लाल लाल टाइप के धब्बे पड़ जाने, चकत्ते आ जाने, वही होता है यहाँ पर स्किन रैशेस। एडिमा, एडिमा के कंडीशन में भी क्या होता है, हमारे स्किन के ऊपर जो है ना वो छोटे छोटे दाने टाइप के आ जाते हैं, ठीक है, और कह सकते हो स्किन इन्फेक्शन हो जाना, तो उस कंडीशन में हम फिनारामाइन मेल्ट इंजेक्शन जो है वो उस व्यक्ति को लगाते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले इंजेक्शन की तरफ जो कि काफ़ी पॉपुलर इंजेक्शन है, जो कि दोस्तों हमारा डाइक्लोफिनेक सोडियम इंजेक्शन आता है। बात करें इसके उपयोग के बारे में तो बोन एंड जॉइंट पेन, हड्डी एवं हड्डी के जोड़ों में दर्द, बॉडी पेन, शरीर में दर्द, किडनी स्टोन पेन, किडनी में जब पत्थर हो जाती है, ठीक है, तो उस कंडीशन में वहाँ पे पत्थर वाले स्थान पे या किडनी के आसपास जो है वो दर्द होती है, तो उस दर्द को ठीक करने के लिए डाइक्लोफिनेक इंजेक्शन पेशेंट को लगाते हैं। बाकी इंजरी पेन, हमारे बॉडी के किसी भी पार्ट में इंजरी हो गई है, चोट लग गई है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, दर्द होता है, तो उस दर्द को ठीक करने के लिए हम डाइक्लोफिनेक इंजेक्शन जो है वो लगाते हैं। इंजेक्शन हम क्यों लगाते हैं, तो इंजेक्शन जो है ना वो काफ़ी फास्ट एक्शन शो करता है, तो कह सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा इंजरी हो गई है या एक्सीडेंटल कंडीशन में भी क्या होता है कि अगर टैबलेट खिलाओगे तो ऑफकोर्स टैबलेट जो अपना एक्शन शो करता है वो थोड़ा टाइम लगता है, बट इंजेक्शन नस में जाती है, हमारे बॉडी में डायरेक्ट इंजेक्ट होती है, तो उस तरीके से या उस पर्पज़ से जो है वो काफ़ी फास्टली एक्शन अपना शो करती है, इसीलिए इंजेक्शन जो है वो क्रिटिकल कंडीशन में या सीरियस कंडीशन में कह सकते हो लगाया जाता है। बाकी अगर हम बात करें नेक्स्ट इंजेक्शन के बारे में तो पेंटोप्राजोल इंजेक्शन आती है और ये पेंटोसिड नाम से आता है। वहीं पर बात करें इसके उपयोग के बारे में तो एंटी अल्सर किसी भी व्यक्ति के पेट में छाले पड़ गए हो तो उस छाले को ठीक करने में किया जाता है, ठीक है। गैस्ट्रिक एसिड हमारे स्टमक में एचसीएल की प्रोडक्शन जब ज़्यादा होती है तो उसे कम करने के लिए पेंटोप्राजोल इंजेक्शन जो है वो लगाया जाता है। इन शॉर्ट आप हिंदी भाषा में काफ़ी आसान तरीके से समझिए तो क्या होता है ना कि हमारे पेट में गैस, ठीक है, जब ज़्यादा बनती है तो उस गैस को कम करने के लिए पेंटोप्राजोल इंजेक्शन पेशेंट को लगाया जाता है। बाकी ये पेंटोसिड नाम से आता है। बात करें इसके रूट के बारे में, कौन सी रूट से लगाया जाता है, इंजेक्शन के पैकेजिंग पर ही लिखा हुआ होता है कि उसे नस में लगानी है या फिर से मांसपेशियों में लगानी है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आईवी लिखा हुआ है, तो आई का मतलब क्या होता है, तो देखिए आई का मतलब होता है इंट्रा और इंट्रा का मतलब होता है अंदर। वहीं पे वी का मतलब होता है वेंस और वेंस का मतलब जो होता है वो नस, मतलब कि नस के अंदर लगानी है। अगर किसी भी इंजेक्शन के पैकेजिंग पर इस प्रकार से आपको आईवी देखने के लिए मिलता है तो इसका मतलब ये होता है कि सिर्फ और सिर्फ उस इंजेक्शन को है वो नस में लगानी है। यहाँ पे डिटेल में भी लिखा हुआ है फॉर इंट्रावेंस इंजेक्शन ओनली, मतलब कि नस में जो है वो इस इंजेक्शन को लगानी है, ठीक है, समझ लेना आप। बाकी यहाँ पे आईएम लिखा हुआ रहेगा तो मांसपेशियों में उस इंजेक्शन को जो है वो लगाया जाता है, जो कि मैं आपको आगे क्लियर कर दूंगा और भी कुछ एग्जांपल देकर यहाँ पे आपको डिटेल में जो है वो बता दूंगा। नेक्स्ट इंजेक्शन हमारी मल्टीविटामिन इंजेक्शन आती है और ये एमवीआई नाम से मिलता है। वहीं पर इसके यूजेस के बारे में बात करें तो विटामिन के कमी के कारण कमज़ोरी होना, थकान होना, वज़न कम हो जाने में किया जाता है, ठीक है। मल्टीविटामिन इंजेक्शन जो है वो कमज़ोरी, थकान एवं वजन कम हो जाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये एमवीआई नाम से आती है। नेक्स्ट इंजेक्शन ऑन्डेनसिट्रॉन इंजेक्शन है और ये इमिसेट नाम से आती है। बाकी इसके यूज़ के बारे में बात करें तो नोजिया, जी मिचलाना, वोमिटिंग, उल्टी होना, काफ़ी ज़्यादा उल्टी होने पर पेशेंट को जो है वो हम ऑन्डेनसेट्रॉन लगाते हैं। जी मिचला रहा है काफ़ी ज़्यादा, उस कंडीशन में इससे भी उल्टी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑन्डेनसेट्रॉन या इमिसेट कह सकते हो इंजेक्शन पेशेंट को लगाया जाता है। बाकी अगर हम देखें कौन से रूट से लगानी है, ठीक है, जैसा जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि कुछ एग्जाम्पल से मैं आपको क्लियर कर दूंगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आईवी और आईएम यूज़ लिखा हुआ है, मतलब कि इस इंजेक्शन को हम नस में भी लगा सकते हैं, मांसपेशियों में भी लगा सकते हैं। आईएम का मतलब होता है, आई का मतलब मैंने बताया ही, इंट्रा और इंट्रा का हिंदी होता है अंदर, वहीं पे एम का मतलब होता है मांसपेशियां, ठीक है, मतलब कि मस्कुलर और मस्कुलर का हिंदी होता है मांसपेशियों, मतलब कि ऑन्डेनसेट्रॉन इंजेक्शन को मांसपेशियों में भी लगाया जा सकता है और नस में भी लगाए जाते हैं।
अगली इंजेक्शन हमारी हाइड्रोकॉर्टिसोन इंजेक्शन है और ये इंजेक्शन हॉस्पिटल क्लिनिक्स में मोस्ट ऑफ the type जो है वो इस्तेमाल की जाती है। बाकी यह हाइड्रोकॉर्ट 100 नाम से आती है। 100 का मतलब हो गया कि इस इंजेक्शन में हाइड्रोकॉर्टिसोन ड्रग जो है ना वो 100 mg में, और आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉर I am और आई वी यूज़ ओनली, मतलब कि मांसपेशियों में या फिर से नस में इस इंजेक्शन को लगाया जा सकता है। बाकी यहाँ पे आपने मेडिसिन के पैकेजिंग पे काफ़ी टाइम देखा होगा कि कुछ इस प्रकार से वर्ड लिखा हुआ होता है आईपी, ठीक है, फिर से बीपी, यूएसपी। तो इसका मतलब क्या होता है? तो देखिए आईपी का मतलब होता है इंडियन फार्माकोपिया, बीपी का मतलब होता है ब्रिटिश फार्माकोपिया और यूएसपी का मतलब होता है यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया। अब दोस्तों बात आती है कि ये फार्माकोपिया क्या होती है, क्योंकि हर शब्द के अंत में फार्माकोपिया फार्माकोपिया आ रही है, तो एक्चुअल में ये फार्माकोपिया क्या होती है? तो फार्माकोपिया जो है ना वो एक बुक होती है जिसमें मेडिसिन की सभी जानकारी लिखी हुई होती है। तो नेक्स्ट टाइम से अगर आप किसी भी मेडिसिन के पैकेजिंग पर आईपी देखने के लिए मिलता है तो इसका मतलब ये होता है कि वो इंडियन फार्माकोपिया के बुक के प्रोसीजर पे बना हुआ है। ठीक वैसे ही बीपी यूएसपी मिलता है तो ब्रिटिश फार्माकोपिया और यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया उसका मतलब होता है। और बात करें हाइड्रोकॉर्टिसोन इंजेक्शन के यूज़ के बारे में तो एलर्जिक रिएक्शन, स्किन प्रॉब्लम्स, त्वचा में काफ़ी सारे टाइप के प्रॉब्लम्स होते हैं, उन प्रॉब्लम्स में हाइड्रोकॉर्टिसोन इंजेक्शन लगाया जाता है ठीक करने के लिए। लीवर इन्फ्लेमेशन, लीवर में इन्फ्लेमेशन आना, सूजन होना, बोन डिसीज़, हड्डियों में बीमारी होना, कैंसर, ठीक है, तो इन सभी में हाइड्रोकॉर्टिसोन इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को लगाया जाता है। नेक्स्ट इंजेक्शन हमारी डोपामिन इंजेक्शन है और ये एक लाइफ सेविंग इंजेक्शन है। दोस्तों मैं आपको आगे क्लियर कर दूंगा कि मैं यहाँ पे इस इंजेक्शन को लाइफ सेविंग इंजेक्शन क्यों कह रहा हूँ। बाकी डोपामिन जो है वो डोपार नाम से आती है और इसका उपयोग cardiogenic shock, septic shock, heart attack. अब समझ में आया कि मैं यहाँ पे इसे लाइफ सेविंग इंजेक्शन क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये एक हार्ट अटैक को रोकने में भी जो है वो इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है, या किसी भी व्यक्ति को हार्ट अटैक आई हो तो उसे ठीक करने के लिए जो है वो हम डोपामिन या फिर से डोपार इंजेक्शन लगाते हैं। बाकी इसे कौन से रूट से देनी है तो आईवी यूज़ ओनली, सिर्फ और सिर्फ इस इंजेक्शन को जो है वो नस में लगाया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अब हम हमारी अगले इंजेक्शन की तरफ, जो कि काफ़ी पॉपुलर इंजेक्शन है, ड्रोटावेरिन इंजेक्शन, और ये ड्रोटिन नाम से आती है। वहीं पर इसके यूज़ इस्तेमाल के बारे में बात करें तो किडनी स्टोन पेन, किडनी में पत्थर हो जाना, ठीक है, तो उस कंडीशन में दर्द होती है, तो उस दर्द को ठीक करने के लिए हम ड्रोटिन इंजेक्शन पेशेंट को लगाते हैं। और भी इसके कुछ उपयोग हैं, जैसे कि मसल पेन, मांसपेशियों में दर्द, स्टमक पेन, पेट में दर्द, मेंस्ट्रुअल पेन, पीरियड्स के दौरान होने वाला दर्द, बिलियरी स्टोन पेन, बिलियरी में स्टोन हो गई हो, पत्थर हो गई हो, तो उस पत्थर होने पर क्या होता है, दर्द होता है, तो उसे ठीक करने के लिए ड्रोटावेरिन इंजेक्शन हम लगाते हैं। तो इन सभी के दर्द को ठीक करने के लिए ड्रोटिन इंजेक्शन पेशेंट को लगाया जाता है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा इलेबोरेट करके इसलिए बता रहा हूँ, मतलब कि एक ही चीज़ों को बार-बार रिपीट करके इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आ सके। बाकी दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि हमारा मोटिवेशन ऐसे ही बना रहे। उसके साथ साथ अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रही हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगली इंजेक्शन हमारी सेफ्टैक्सिम इंजेक्शन है और ये टैक्सिम नाम से आती है। वहीं पे ये एक एंटीबायोटिक है। आपको पता ही होगा कि एंटीबायोटिक का इस्तेमाल हम क्यों करते हैं, तो बैक्टीरिया को किल करने के लिए एंटीबायोटिक का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। बाकी इसके यूज़ के बारे में बात करें, उपयोग के बारे में बात करें तो स्किन इन्फेक्शन, त्वचा में संक्रमण, एब्डोमिनल इन्फेक्शन, पेट में संक्रमण, बोन एंड जॉइंट इन्फेक्शन, हड्डी एवं हड्डी के जोड़ों में इन्फेक्शन या कह सकते हो संक्रमण, निमोनिया, एयर इन्फेक्शन, कान में संक्रमण, UTI, urinary tract infection, urine के रास्ते में किसी भी प्रकार की इन्फेक्शन होना, ठीक है, मेनिंजाइटिस। तो इन सभी के इन्फेक्शन या फिर से कह सकते हो संक्रमण के ट्रीटमेंट में जो है वो सेफ्टेक्सिम इंजेक्शन पेशेंट को लगाया जाता है। बाकी अगर हम बात करें कि कौन से रूट से लगाया जाता है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं I am and I V, मतलब कि मांसपेशियों में भी हम लगा सकते हैं और नस में भी इस इंजेक्शन को जो है वो लगाया जाता है। और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आईपी लिखा हुआ है, मतलब कि ये इंजेक्शन जो है वो इंडियन फार्माकोपिया के बुक के प्रोसीजर पे बना हुआ है। बाकी दोस्तों अगर आप एक मेडिकल स्टूडेंट या फिर से मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं तो आप यहाँ पे कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर से स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं ताकि आपको लंबे समय तक याद रह सके। अगला इंजेक्शन हमारा डाइसाइक्लोमाइन इंजेक्शन है जो कि एक एंटीकोलिनर्जिक होती है, वहीं पर ये मेफ्टल स्पास नाम से आता है। बात करें इसके उपयोग के बारे में, इस्तेमाल के बारे में, तो डिस्कम्फर्ट फील, बेचैनी होना, स्टमक पेन, पेट दर्द, पेन दर्द, क्रैम्प्स मतलब कि मरोड़ होना। क्या होता है डायरिया के कंडीशन में, कॉन्स्टिपेशन के कंडीशन में जो है वो हमारे पेट में मरोड़ होती है, तो उसे ठीक करने के लिए डाइसाइक्लोमाइन इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को लगाया जाता है। बढ़ते हैं अगले इंजेक्शन की तरफ, जो कि दोस्तों ये भी एक काफ़ी पॉपुलर इंजेक्शन है। बात करें इंजेक्शन के बारे में तो इटोफाइलिन एंड थियोफाइलिन इंजेक्शन है। बाकी ये डेरीफाइलिन नाम से आती है। वहीं पर इसका यूज़ अस्थमा, सीओपीडी। सीओपीडी कहने का मतलब chronic obstructive pulmonary disease. In short आप हिंदी भाषा में काफ़ी आसान तरीके से समझिए तो किसी भी व्यक्ति को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही हो, जैसे कि सांसें रुकना, सांसें फूलना, सांसें थमना, तो उस कंडीशन में जो है उस पेशेंट को डेरीफाइलिन इंजेक्शन लगाया जाता है। तो दोस्तों अगली इंजेक्शन हमारी ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन है और इसका use induction of labour increase contraction of uterus, uterus के कॉन्ट्रैक्शन को ये क्या करता है, ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन इंक्रीज करता है ताकि यहाँ पे बेबी डिलीवरी जो है वो बिल्कुल ही आसानी तरीके से हो सके, ज़्यादा बेचैनी ना हो। ठीक है, क्या करता है ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन, मैं यहाँ पे एक बार और क्लियर कर दूँ। ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन का काम क्या होता है, तो यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन को ये क्या करता है, तो इंक्रीज करता है ताकि यहाँ पे बेबी डिलीवरी काफ़ी आसान तरीके से हो सके। वहीं पे इसके और भी कुछ यूज़ है, जैसे कि control post delivery bleeding, delivery होने के बाद, बेबी डिलीवरी होने के बाद जो ब्लीडिंग होती है, ठीक है, तो उस ब्लीडिंग को कंट्रोल करने के लिए ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन पेशेंट को लगाया जाता है। बाकी यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन से रूट से भी लगाते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं साफ-साफ लिखा हुआ आईवी और आईएम यूज ओनली, मतलब कि इसे हम मांसपेशियों में भी लगा सकते हैं, दे सकते हैं और नस में भी दिया जाता है। ठीक है, कोई भी रूट से आप दे सकते हैं, दोनों रूट में से किसी भी रूट से। नेक्स्ट इंजेक्शन हमारी आयरन सुक्रोज इंजेक्शन है और ये एक एंटी एनेमिक होती है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं यूएसपी के प्रोसीजर पे बना हुआ है, यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया के प्रोसीजर पे बना हुआ है। बात करिए इसके उपयोग के बारे में तो heavy bleeding due to pregnancy, pregnancy के दौरान काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग होने पर आयरन सुक्रोज इंजेक्शन जो है वो हम पेशेंट को लगाते हैं। बाकी इसके और भी कुछ यूज़ हैं, जैसे कि आयरन डिफिशियंसी एनीमिया। एनीमिया के कंडीशन में क्या होता है, आयरन की डिफिशियंसी हो जाती है तो उसे मेंटेन रखने के लिए आयरन सुक्रोज इंजेक्शन हम पेशेंट को लगाते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले इंजेक्शन की तरफ, जो कि दोस्तों ये काफ़ी पॉपुलर इंजेक्शन है, पायरोक्सिकैम इंजेक्शन, और ये पायरॉक्स नाम से आती है। वहीं पे आईएम लिखा हुआ है, मतलब कि इसे हम मांसपेशियों में लगाते हैं। आईएम कहने का मतलब इंट्रामस्कुलर और इसका हिंदी होता है मांसपेशियों के अंदर। ठीक है, बाकी पायरोक्सिकैम एक नसेट क्लास की मेडिसिन है। नसेट कहने का मतलब non steroidal anti inflammatory drugs. बात करें इसके यूज़ के बारे में तो हड्डियों में दर्द व सूजन को कम करने में किया जाता है। ठीक है, पायरोक्सिकैम इंजेक्शन का इस्तेमाल कब करते हैं, तो हड्डियों में दर्द व सूजन को कम करने के, के लिए किया जाता है। तो दोस्तों ये सभी इंजेक्शंस थे जिनका उपयोग आपको अवश्य पता होनी चाहिए। ये इंजेक्शन जो है वो मेडिकल फील्ड में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल में ली जाती है। जस्ट लाइक कह सकते हैं कि हॉस्पिटल हो गए, क्लिनिक्स हो गए, प्रैक्टिशनर्स हो गए, ठीक है, तो ये सभी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल में लेते हैं। तो इन सभी की जानकारी आपको अवश्य होनी चाहिए। होपफुली आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देनी है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेनी है, क्योंकि इससे हमें भी काफ़ी सारा मोटिवेशन मिलता है। बाकी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया हो, कुछ डाउट्स हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उसके साथ साथ एक महत्वपूर्ण जानकारी की जितनी भी दवाइयों की जानकारी इस वीडियो में दी गई है, उन सभी मेडिसिन्स में से किसी भी दवा का उपयोग खुद से बिल्कुल भी नहीं करना है। डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन या फिर से डॉक्टर के सलाह से ही इस्तेमाल करना है। अगर आप खुद से उपयोग करते हैं और कोई भी प्रॉब्लम होता है, साइड इफ़ेक्ट आता है, तो उसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया गया है। बाकी आ, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।